बच्चों, आज हम विष्णु खरे जी की दूसरी कविता पढ़ने जा रहे हैं, जिसका शीर्षक है सत्य। सत्य आपको अपने आप में पता होगा, सत्य मतलब सच। सच क्या है, किस चीज़ का सच है, किसके बारे में बताने का प्रयास यहाँ विष्णु खरे कर रहे हैं। तो आप देखिए, सत्य के लिए उन्होंने जो उदाहरण अपनी कविता में लिया है वो पौराणिक उदाहरण लिया है। यहाँ जो दो पात्र लिए हैं वो भी पौराणिक हैं। पौराणिक कौन से? जो हमारे महाभारत के मुख्य किरदार हैं या पात्र हैं, युधिष्ठिर और विदुर। दोनों के बारे में आप लोगों ने अभी महाभारत भी देखी होगी, आपने देखा होगा युधिष्ठिर और विदुर दो ऐसे व्यक्ति हैं महाभारत के जो सत्य के साक्षी हैं या सत्य पर ही चलने वाले लोग हैं, जो कभी भी झूठ नहीं बोलते, ना ही किसी गलत चीज़ का साथ देते हैं। लेकिन उसके बाद भी इनमें से कोई मतलब जो है ये सत्य की खोज कर रहे हैं। कौन किसकी, किसके लिए या किसके पीछे दौड़ रहा है, उसको यहाँ पर व्याख्यायित किया है। यहाँ पर मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ कर दूँ, बता दूँ संक्षेप में कि यहाँ विदुर जो है वह एक महान व्यक्तित्व हैं, क्योंकि आपने देखा होगा कहीं पर भी वो कुछ गलत ना करते हैं ना होने देते हैं, हर चीज़ का विरोध वो करते हैं। और युधिष्ठिर उनके पीछे जाते हैं, उनसे उस सत्य को जानना चाहते हैं। और विदुर क्यों भाग रहे हैं, क्यों जा रहे हैं, क्यों युधिष्ठिर का सामना नहीं कर रहे हैं, वही चीज़, उन्हीं सब बातों को उसी पौराणिक कथा के माध्यम से कवि विष्णु खरे ने हमें समझाने का प्रयास किया है कि सत्य तब प्राप्त होता है जब हम पूरे आ, कह सकते हैं निष्ठा के साथ उसको जानने का प्रयास करते हैं। सत्य ऐसे ही नहीं मिल जाता। सत्य के लिए हमें पुरजोर प्रयास करना पड़ता है, हमें पूरी आ, अपने कह सकते हैं हर तरह उसके पीछे ये नहीं कि हाँ थोड़े समय के लिए हमने जाने का प्रयास किया, नहीं मिला तो कोई बात नहीं, हम वापस आ गए, ऐसे सत्य नहीं मिलता। आपने देखा होगा सत्य सत्य बहुत ही प्रकार के होते हैं। जैसे हमारे जितने भी महामानव हुए हैं, जिन्हें हमने महामानव की संज्ञा में रखा है, चाहे आपके महावीर स्वामी हों जैन संप्रदाय के या बौद्ध संप्रदाय के, हमारे सिद्धार्थ जो कि बाद में जाके गौतम बुद्ध बने, इन सभी ने सत्य को जाना था। सत्य क्या है? वो ब्रह्म सत्य है, शाश्वत सत्य है, उसको जाना। यहाँ किस सत्य की बात की जा रही है वह भी आप जानेंगे। तो हम कविता प्रारंभ करते हैं।
जब हम सत्य को पुकारते हैं तो वह हमसे परे हटता जाता है। मतलब हम जब सत्य को जानने का प्रयास करते हैं, छोटे से लेकर बड़ा सत्य हो, उसके बहुत ही तह होती जाती हैं। हम जब जानने का प्रयास करते हैं, हमें लगता है नहीं, जो हम सोचते थे ये वही सच नहीं है, सच इसके आगे है। तो वो हमसे परे हटते जाता है, मतलब और और दूर होता जाता है। जैसे गुहारते, गुहारते मतलब आवाज लगाने, लोक भाषा का शब्द है गुहारना, ठीक है। गुहारते हुए युधिष्ठिर के सामने से भागे थे विदुर और भी घने जंगलों में। जैसे युधिष्ठिर जब आवाज दे रहे थे विदुर को, तो विदुर और भी ज्यादा आगे आगे चलते जा रहे थे। घने जंगलों में, जो बीहड़ जंगल होते हैं जिसमें कुछ दिखाई ना दे, ऐसे जंगलों में वो जाकर मतलब लुप्त हो गए। और लेकिन युधिष्ठिर ने उनका पीछा करना छोड़ा नहीं, मतलब उनके पीछे तक वो आगे तक जाते रहे। सत्य शायद जानना चाहता है, क्या जानना चाहता है? कि उसके पीछे हम कितनी दूर तक भटक सकते हैं, हम कितना कितना निष्ठावान हैं, हम कितना उसको जानने के ललायित हैं, हम कब तक उसके पीछे आएँगे, यह जानना चाहता है सत्य। इसीलिए वो आगे आगे बढ़ता चला जाता है कि उसको जानने वाला जो व्यक्ति जो उसके पीछे आ रहा है वो कहाँ तक उसका पीछा करेगा, कहाँ तक उसको जानने के लिए समस्याओं का सामना करेगा। कभी दिखता है सत्य और कभी ओझल हो जाता है, और हम कहते रह जाते हैं कि रुको, यह हम हैं। जैसे धर्मराज ने के बार बार दुहाई देने पर कि ठहरिए स्वामी विदुर, यह मैं हूँ आपका सेवक कुंती नंदन युधिष्ठिर, वे नहीं ठिठकते। ये यहाँ विष्णु खरे ने बताने का प्रयास किया है। कभी ऐसा लगता है कि हम सारे सब चीज़ों को जान गए हैं, लेकिन तुरंत ही लगता है कि नहीं, हम अभी बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिन्हें जानना बाकी है। और कभी वह ओझल हो जाता है, कभी लगता है जो दिख रहा है वही सच है, लेकिन लगता है नहीं, ये सब सच नहीं है, ये सिर्फ हमारे मन का भ्रम था, माया जाल था। और हम कहते हैं कि रुको, यह हम हैं, मतलब हम सत्य से साक्षात्कार करना चाहते हैं। लेकिन जैसे धर्मराज युधिष्ठिर विदुर को कहते हैं कि हे स्वामी रुकिए, स्वामी इसलिए क्योंकि वो उनसे बड़े हैं, ज्ञान में भी, उम्र में भी, हर चीज में। तो स्वामी रुकिए, ये मैं हूँ। वो अपना परिचय देने का प्रयास कर रहे हैं। क्या कह रहे हैं अपना परिचय देते हुए कि मैं हूँ कुंती नंदन, कुंती का पुत्र युधिष्ठिर। लेकिन वे नहीं ठिठकते, नहीं रुकते, क्योंकि उन्हें एक महान परिचय से या महान व्यक्तित्व से कोई लेना देना नहीं है। सत्य को सिर्फ उस व्यक्ति की कह सकते हैं इच्छा शक्ति को जानना है कि वो कहाँ तक उसे जानने के लिए भाग सकता है उसके पीछे। यदि हम किसी तरह युधिष्ठिर जैसा संकल्प पा जाते हैं तो एक दिन पता नहीं क्या सोचकर रुक ही जाता है सत्य, लेकिन पलटकर सिर्फ़ खड़ा ही रहता है। वह दृढ़ निश्चयी और अपनी कहीं और देखती हुई दृष्टि से हमारी आँखों में देखता हुआ, अंतिम बार देखता सा लगता है वह हमें, और उसमें से उसी का हल्का सा प्रकाश जैसे आकर समा जाता है हम में। यहाँ विष्णु खरे बताने का प्रयास करते हैं कि ऐसा लगता है सत्य को प्राप्त करने के लिए तथा उसकी खोज के लिए जब व्यक्ति में युधिष्ठिर जैसी एक संकल्प शक्ति, एक दृढ़ शक्ति आ जाती है, सत्य को पाने का अत्यंत जो कठिन मार्ग है उसको व्यक्ति जब प्राप्त कर लेता है तब मानो सत्य भी रुकता है। सत्य एक तप के समान है, एक कठोर तपस्या है। इसे युधिष्ठिर के जैसे दृढ़ संकल्प व्यक्ति ही जैसे पा सकता है। यदि किसी के मन में सत्य को पाने का संकल्प हो तो उसे उस संकल्प को दिखाना पड़ता है। ऐसा नहीं कि हाँ संकल्प तो कर लिया, लेकिन उसके लिए जब कठोर मतलब समस्याएँ सामने आती हैं तो वो उससे पीछे हट जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। यह संभव है कि निरंतर सत्य की खोज करने में जब व्यक्ति लगता है तो उसे बहुत सी समस्याओं का सामना भी करना पड़े, लेकिन जब वह दृढ़ निश्चय होता है, सत्य जिसने सिर्फ़ संकल्पवान व्यक्ति को अपने दर्शन देने की दृढ़ता का निश्चय किया हो, सत्यव्रती के पास नहीं आता। मतलब जब दृढ़ निश्चय हम कर लेते हैं कि हमें सत्य को प्राप्त करना है, तभी सत्य हमें प्रकट होता है, हमें दिखाई देता है। और क्या लगता है कि मानो वो कहीं और देख रहा है और कहीं और देखती हुई दृष्टि से हमारी तरफ़। कई बार होता है ना कि आप किसी से बात करते हैं, लेकिन बात करते करते आपका, आप सुन कंसंट्रेट आप उसी की बातों में कर रहे हैं, लेकिन आपकी नज़रें कहीं और चलाती हैं और उसको लगता है आप कहीं और देख रहे हैं, लेकिन आप कहीं और नहीं देख रहे होते, आप उसी को ही समझ रहे होते हैं, उसी की बातों को ध्यान दे रहे होते हैं। ऐसे ही सत्य है, लगता है वो कहीं और देख रहा है, लेकिन नहीं, वो आपको ही देख रहा होता है। और ऐसा लगता है जैसे उसी, जब हम सत्य का साक्षात्कार करते हैं, अंतिम सामना करते हैं, तो उसमें से हल्का सा प्रकाश या मतलब वो जो एक तेज पुंज है उसमें से हल्की सी एक रोशनी आके हमारे भीतर समा गई। अर्थात हमने भी सत्य के एक सूक्ष्म पक्ष को जान लिया। और यह ज्ञान तभी प्राप्त होता है जब हम युधिष्ठिर जैसे दृढ़ संकल्पी होते हैं। कविता में बहुत सारा आपको लगा होगा उलझाव है, क्या है सत्य, तो मैं आपको बहुत सारा।